Hello everyone and welcome to this session जी स्वागत है आप सभी का आज के session में and I.O.P.R. boys के लिए रवास साफारी आप सभी बच्चों को शुरू करते हैं हम लोग आज का हमारा discussion आज की वारतलाप और आज के session जो है that is the last session और आज हमारा last session है last session मतलब time and work का ठीक है तो time and work के अगर मैं बात करूँ तो इसमें मैंने आपको start करा है 1990 से लेकर के 2022 तक के सारे one by one हमने PYQs discuss करे हैं ठीक है और अभी इसमें थोड़े बहुत questions रहते हैं especially कल जब हम लोग बात कर रहे थे तो cat 22 के question जो भी हमारे time and work के पूछे गहते हैं उनके उपर मैं आपसे बात करूँगा and साथी साथ बीच के कुछ 3-4 question रहते हैं कुछ बीच के gap year आगे थे right क्योंकि मैंने सीधा 2017 से फिर start कर दिया था तो वो जो बीच के तीन-चार PYQs रह गए हमारे वो भी हम लोग one by one sum up करेंगे ठीक है आगे आने से पहले एक important information जो मैं आपको दे देता हूँ that is की June 4 यानि की 4th of June सुबह 10 बजे एक offline seminar है मेरा that is in वडोधरा तो जो भी बच्चे वडोधरा में रहते हैं या अगर कोई मिलना चाहता है तो आ जो भी discussion है आप one by one मिल करके कर सकते हो ठीक है आपको यह particular address देख लेना यार ठीक है मुझे IDNES particular address का वडोधरा में आप देख लेना जो भी बच्चे महां से हैं और साथी जाथ अगर आपको कोई help चाहिए तो इस particular number पर आप contact भी कर सकते है 87338-3455 and यह QR code है इसको scan करके एक form आएगा उस form को fill करके मतलब register कर लेना खुद को उस particular offline seminar के लिए ठीक है चल मुद्धे पर आते हैं और ध्यान अगना कि कल इसकी last date है जो कि हमारा offer चल रहा है जिसके according आपको 20% तक का discount मिल रहा है साथी साथ up to 6 month का extension कहने का मतलब है कि अगर आप cat या फिर किसी भी other management entrance के लि subscription लेना छे महीने आपको free मिलेंगे 24,000 के आसपास का यह आपके लिए रहेगा दन शुरू करते हैं आज के questions के ओपर आते हैं वन भाइब विडियो लाइफ हो चुकी है ओके चलो सुना बात को हा बैच अभी start नहीं हुए मनीश 10th June मतलब 10th June के आसपास वो बैच स्टार्ट हो जाएगा ठीक है तो बैच स्टार्ट होने पर आप जैसे भी है जब आपको थोड़ा सा सहूलियत लगे तब आप उसके according admission ले सकते हो offline में ठीक है that is at CP क्यार आते हैं आज के questions के ओपर यार और हमने काफी सारे questions जैसे की discuss किये थे तो इसमें around हमारे last time last question I guess कल की class में हम लोगों ने ये वाला किया था कल का last question ये था और ये था हमारे cat 21 का last question ठीक है अब हमारे जो question है वो cat 22 के questions के ओपर आ जाते हैं तो cat 22 की अगर मैं बात करूं तो cat 22, 3 slot में exam हुआ और हर slot में एक question time and work का आपको देखने को मिला और time and work इसलिए मैं कहता हूँ यार काफी important topic है कि एक question तो confirm time and work का आता ही आता है and trust me इतना कोई difficult question नहीं होता, अगर आपने तरीके से पूरा time and work पढ़ा है तो कहीं न कहीं आप उसको easily deal कर पाते हो, ठीक है देखते हैं क्या-क्या question आए थी, तो पहला question हाला कि ये series का मतलब time and work का question number 46 है ठीक है तो around total 48 question है, देख लो last 48 question है, तो 1990 से 2022 तक में total 48 question है हमारे time and work के और वो सारे question मैंने आपको discuss करा है, जो भी 6-7 question रहते हैं, वो आज की class में करके sum up करेंगे तो cat 22 का question है ये आपके सामने, एक बार आप इसको try करो, अगर आपसे होता है बहुत अच्छी बात है, otherwise मैं कराता हूँ एक बार फटाफट से try करो से, कि आपके according क्या answer होना चाहिए and then मैं explain करता हूँ कि मेरे साब से क्या होना चाहिए क्यार ये question जो है आपका, ये question आपका that is working alone, अनू, तनू and मनू तो ये जो question है ये टीटा form में आया था, मतलब कि आपको answer type करके आना था, तो आपके पास 2 minute का time है, आप फटाफट से try करो, क्या answer होना चाहिए Okay, so working alone, the time taken by अनू, तनू and मनू to complete any job are in the ratio 5, 8 and 10 और ध्यान देना ये time का ratio दे रखा है They accept a job which they can finish in 4 days, अगर ये सारे मिल करके 8 hours per day काम करते हैं, फिर उसके बाद मैंने बोला कि अगर अनू तनू work together for the first 6 days, अगर ये पहले 6 दिन, अनू और तनू पहले 6 दिन काम करते हैं, 6 hours 40 minutes per day के साब से, तो आप ये बताओ कि number of hours मनू को कितने लगेंगे, remaining job को खतम करने में, बचे वे काम को खतम करने में, मनू को कितना टाइम लगेगा, और, मनीश का कहना है 21.6, निस्ठा का कहना है 6, सुहान का कहना है 6, चेक करते हैं, देखो याँ, सीधी सी बात है, यहाँ पर ये clearly दिख रहा है कि सरी ये efficiency based question है, अना, efficiency मुझे indirectly बताए गई है, directly नहीं, indirectly, क्यो time का ratio है, तो अनू, तनू और मनू की efficiency का ratio क्या होगा, तो आप कहोगे सर, इनके time का ratio 5, 8, 10 है, तो efficiency का ratio होगा 1 by 5, ratio 1 by 8, ratio 1 by 10, अब यहाँ पे इसमें denominator से 5, 8, 10 को अगर आपको हटाना है, तो इन सब को multiply कर दो 40 से, तो efficiency आ जाएगी 5, 8, 8, 5, and 10, 4, तो अनू की efficiency 8 है, तनू की 5 और मनू की 4 है, और यह जो efficiency है ना, यह आप परार लेके चलो, क्यों, क्योंकि वो hours पे बात कर रहा है, वो बात कर रहा है, hours पे तो आप परार के साब से चलो, ठीक है, मतलब आप यह बोलो, कि जो अनू है, वो एक घंटे में 8 chair बनाती है, तनू एक घंटे में 5 chair बनाती है, और मनू एक घंटे में 4 chair बनाता है, या बनाती है, ठीक, अब यहाँ पर question में बोला है, कि जब यह एक 7 काम start करते हैं, यह एक job accept करते हैं, कि भाई हम इस काम को 4 दिन में खतम कर देंगे, मतलब यह basically किसी काम को 4 दिन में खतम कर सकते हैं, with a condition, कि अगर यह 8 hours per day काम करें, तो भाई यह time कितना ले रहें, इसका मतलब यह mil करके time ले कितना रहें, कौन, अनू, तनू और मनू, time कितना ले रहें, अच्छा यह तो ATM बन गया, क्या बात है, अनू, मनू और तनू कितना time ले रहें, तो आपने कहा, कि सर यह 8 hours per day काम करते हैं, और यह 4 दिन में काम complete करेंगे, मतलब मैं कह सकता हूं कि यह 32 hours में काम complete करेंगे, अब यह 3 mil करके, 1 घंटे में कितनी chair बनाते हैं, तो total work क्या होगा, सर यह 3 mil करके, 1 घंटे में 8, 5, 13, 4, 17, 17 chair बनाते हैं, और सर question कि according है, 32 hours में पूरा काम करते हैं, तो total work है, 17 into 32, solve करोगे 17, 2 34 का 4, 3 carry गया, 51 और 3, 54, यानि इतना आपका total work है, 544 आपका total work है, दने बाद, तो मैंने आपको बताया था, जब भी आपको efficiency दी होगी, तो पक्की बात है, कि वो आपको किसी न किसी के time जलूर बताएगा, जहां से आप total work निकाल पाओ, और ऐसा ही again, 22 में जो question दिया, उसम काम आपसे करवा कैसे रहे, अब ये क्या चाहता है, अब जैसा कहेगा, वैसा कर देना, question में कहा रहा है, कि अनू और तनू ने काम start किया, और इन्होंने पहले 6 दिन तक काम किया, और ये per day कितना काम करते है, 6 hours 40 minutes, मुझे लगता है, यहां बैटा हर बच्चा इसको फटा- कि सर, 6 hours 40 minutes का मतलब कितना होता है, 6 hours 40 minutes, तो सर, ये 6 hours तो 6 होगे, 40 minutes होते है, basically 40 upon 60, cancel out करोगे 2 by 3, कितना हो जाएगा आपका, that is 20 by 3 hours, ये आप मन में calculate कर सकते हो न, ये सब चीज़े लिखने नहीं होती है, अर exam में, ये सब मन में calculate हो जाता है, कि 6 hours 40 minutes, मतलब 6, और 40 minutes मतलब 40 upon 60, cancel out करों तो 2 by 3, तो 6 plus 2 by 3 मतलब 20 by 3, तो basically 20 by 3 hours लेते हैं, तो सबसे पहले सीन क्या है, अन्नू और तन्नू ने काम कितना किया है, सर, अन्नू और तन्नू एक घंटे में कितनी चेहर बना सकती है, that is sir, 13 चेहर बना सकती है, इन्होंने एक दिन में, एक दिन में कितने इन्टे काम करती है, 6 hours 40 minutes, जिसका मतलब होता है 20 by 3 hours, तो sir, अगर ये एक घंटे में 13 चेहर बनाती है, तो 20 by 3 hours में कितनी चेहर बनाएंगी, 13 into 20 by 3, तो ये तो हो गया एक दिन का काम, क्योंकि एक दिन में सिर्फ ये 6 hours 40 minutes काम करती है, इन्होंने कितने दिन में काम खतम किया 6 दिन में, इसलिए multiply 6 भी आएगा, तो कही न कहीं अन्नू तन्नू ने कितना काम किया, 6 days में by working 6 hours 40 minutes, इस 13 into 20 by 3 into 6, cancel out करोगे, तो 6 इसको 2 पे cancel out करेगा, 13 तूज़ा 26, तूज़ा 52, यानि 520 चेहर, तो अन्नू और तन्नू ने 520 चेहर बना दी, तो अब काम बच्चा कितन remaining work कितना है, 544 में से 520 चेहर बन गई, तो सर्थ 24 चेहर बनाना बाकी है, जिसको बनाएगा कौन, जिसको बनाना है मन्नू को, और मन्नू इस काम को करने में कितने, कितने hours लेगा, कितने hours लेगा, तो सर्थ 24 चेहर बनानी है, और मन्नू एक घंटे में 4 चेहर बना सकता है, 6 hours, दने बात clear है सभी को? एक बार chat के थूरू बताना, सुहान, निस्टा, मनीश, जो भी बच्चे, सब को clear है अच्छे से? राइट, तो कुछ ही नहीं है, वहीं सेम कहानी जो हर बार चलती आ रही है, कि अगर question में आपको efficiency दी गई है, तो पक्की बात है कि वह आपको total time जरूर बताएगा, चाहे एक worker के, चाहे combination of worker के, तो उसने आपको time बताया, वहाँ से आपने total work निकाला, फिर question ने जैसा कहा, आपने वैसा वैसा कर दिया, राइट है जी बात, simple सी कहानी है, आगे बढ़ते हैं, cat 22 के अगले question पर आते हैं, और ये है आपका cat 22 का अगला question आपकी screen पर, question क्या रहा है, a group of n people work on a project, they finished 35% of the project by working 7 hours a day for 10 days, thereafter 10 people left the group and the remaining people finished rest of the project in 14 days by working 10 hours a day, तो बताओ n की value क्या है, again मैं कहा सकता हूँ, elementary method का एक बहुत simple और बहुत direct question, आप इस चीज को समझो यार, इसलिए मैं कहता हूँ, time and work अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि time and work अच्छे से पढ़ के जाने का मतलब है, कि एक question confirm हो जाता है, क्योंकि इतना complicated आता नहीं है, कुछ limited concepts है, वो concept आपको पताओने चीए, that's it, क्योंकि एकरआ। 35% of the project by working 7 hours a day for 10 days and thereafter 10 people left the group and the remaining people finished rest of the project in 14 days by working 10 hours a day. तो आपको बताना है N की value क्या होगी है? क्या लगता है? सभी बच्चों के साब से. क्या कर रहे हैं? इतना complicated नहीं है फटाफट बताओ. वही है आपको दिये होते हैं number of man, number of days, number of hours वगेरा. कहता है एक आदमी, मता एक group of n people है, ठीक है? वो 35% काम खतम करते हैं, 7 hours a day काम करके 10 दिन के अंतर. तो number of person कितने हैं? सर, n. वो कितने hours काम करते हैं? 7. वो कितने days काम करते हैं? 10. उन्होंने काम कितना किया? 35%. फिर बाद में 10 आदमी और आगे, आदमी कितने होगे? n प्लस 10. ठीक? वो, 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 14 days काम करते हैं, ठीक है, days multiply. 10 hours a day, 10 multiply. अपॉन में, बचा हुआ काम करते हैं, 35% इन्होंने कर दिया, तो ये काम करेंगे 65%. डिवाइड में आएगा, और बीच में equal to. ऐसी करते हैं, फिर्स्ट केस में, जो भी number of men है, जो भी days है, जो भी hours है, जो भी efficiency है, सब को. पता है था ना, मैंने याद होगा, elementary method पे, number of men, multiply number of days, number of, मतलब, उनकी efficiency, number of hours, सब को multiply करो, upon में, W4 work. यही होता है, elementary method, MDH method भी कहते हैं से, तो simple सा है method है, इसी को लगाना है, बस calculate करो, कुछ खास नहीं क्विश्चन में, ठीक है? बागी calculate करना क्या ही बूलो, ठीक है, इसके बाद अराम से आप कर सकते हो, कि सर, 10 से 10 cancel out होगा, 7 इसको cancel out कर देगा, 2 पे, सर, यह percent से percent अटाओ, 5 के डल में 7 पे जाएगा, 5 के डल में आपका 13 पे जाएगा, तो यह हो जाएगा आपका, that is 13N, यह हो गया आपका 13N, और यह 7 1, 2s are 14, तो N plus 10 के साथ, आप multiply कर लेना 14, तो यह हो जाएगा 14N, यह है 13N, कुस तो गलत लिखा है मैंने, अचा 10 में left the group है, तो plus 10 नहीं आएगा, minus 10 आएगा, क्योंकि 10 में left the group है, 10 आदमी काम छोड़ कर गए हो, तो यहाँ पर plus नहीं, यहाँ पर minus आएगा, ठीक है, तो य यहाँ सब का, I hope clear है, simple, तो काफी simple और काफी direct question elementary method का, और बिलकुल भी time taking नहीं, जैसे यह question, हाला कि असान यह भी था, पर दोनों में comparison, यह तो time taking भी नहीं है, बहुत जादा direct question है, ठीक है, इसको ध्यान रखना, एक next question पर आते हैं, थोड़ा सा अच्छा question मैं कह सकता हूँ time and work का alternate days में, alternate days एक तो यार, बड़ा, मुझे लगता है, यह management entrance वालों का न, काफी favorite section है, यह alternate days, time and work में, तो एक बाद राई करो, आप लोग क्या answer होना चाहिए, Bob can finish our job in 40 days if we work alone, Alex is twice as fast as Bob and thrice as fast as Call in the same job, suppose Alex and Bob work together on the first day, Bob and Call work together on the second day, Call and Alex work together on the third day and they continue and they continue the work repeating three day roaster with Alex and Bob working on the fourth day and so on, तो आप बताओ, Alex ने इस project पे कितने दिन काम किया है, question आपका टीटा form में है, और एक अच्छा question है, तुक्के बाजी मत करना, तरीके से solve करके बताना, क्या answer आएगा, देखो, pattern वही है, अगर आप देखो, efficiency के बारे में बात किया है, direct और indirect manner में, यह efficiency पे बात करी रहे है, कि भई, Alex हो गया, Bob हो गया, और call हो गया, उनकी efficiency पे बात कर रहे है, नहीं, इसका option नहीं है, टीटा form में है question, यह question टीटा form में आए था, ठीक है, तो अगर आप देखो efficiency के बारे में बात करीगी है, Alex, Bob और call की, और मैंने कहा बोला, जब भी वो efficiency पे बात करेगा, तो पक्की बात है, किसी नहीं किसी के days बताएगा, जैसे आप Bob के days बता रहे हैं, 40, तो आपके पास efficiency आजाएगी, Bob के days से total work आजाएगा, और बस फिर question जैसा कहें, बस चुप च case बताएगा, हम हाँ से total work निकालो, और question जैसा बोले, बस वैसा करता हूँ, ठीक है? ओके, आया answer आया किसी का, इस question में actually, मतलब silly mistake हुई थी बच्चों से काफी, silly mistake वाले काफी बच्चे थे इसमें, निस्टा का कहना है 11, ओके, पृत्वी का कहना है 11, और कोई बच्चा? सुहान का कहना है question mark, लक्ष 11, जैसे हैं, मैंने आप लोगों को बोला है, आपको question में, देखो, simple बात है, आपने question बढ़ा, सबसे पहले ठीक है, कि sir, bob किसी काम को 40 दिन में कर सकता है, ठीक है, अगर अकेले काम करें, लेकिन जैसे आप आगे बड़ोर, आपको दिखा है, efficiency में बात की है, कि LX, bob से twice fast है, और triple fast है, call के comparison, तो आपको click हो जाना चाहिए, आपको तुरंद click होना चाहिए, कि अरे ये तो efficiency वाला है, ठीक है, efficiency के question का structure सबको clear होना चाहिए, कि सबसे पहले आपको workers की individual efficiency निकाल लिए, जैसे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, LX, bob, और call, LX, bob से double efficient है, और call से triple efficient है, एक तरफ double, एक तरफ triple, तो double और triple के साब से, माल लो जो LX है, उसकी efficiency 6 है, मतलब वो double और triple, मतलब 6 ले लो, अब LX, bob से double था, LX अगर bob से double है, और LX 6 है, तो that means bob कितना होगा, 3, तभी तो 6 बनेगा, भई 3 का double ही तो 6 होता है, और LX जो है, वो call से triple efficient है, अब LX अगर 3 है, सौरी, LX अगर 6 है, तो 6 किसका triple होता है, 2 का, तो सबसे पहले आपके पास efficiency आगे, मानते हैं सबी बच्चे, कि सर, LX, bob और call की efficiency मेरे हाथ में लग दी, अब मैंने आपको बोला है, कि जब भी वो आपको efficiency बताएगा, तो पक्की बात है कि वो किसी ना किसी के days देगा, दो ही बाते होती है, या तो वो किसी के days देता है, या फिर days के बीच का difference देता है, कि यहाँ पर days दे रखे है, कि bob किसी काम को 40 days में कर सकता है, तो this simply means कि आप यहाँ से total work निकाल सकते हो, मानते हैं सबी बच्चे कि सर, यहाँ से मेरा total work आ जाएगा, total work कितना होगा, सर, bob एक दिन में 3 chair बनाता है, तो 40 days में कितनी chair बनाएगा that is 120, आपके हाथ में efficiency लग चुकी है, आपके हाथ में total work लग गया है, बात हो चुकी है, खतम, ठीक है, अब question जैसा कहा है, बचुप चाब ऐसा ऐसा करते जो, question कहा रहा है, कि Alex और Bob पहले दिन काम करते हैं, फिर Bob और Call second day काम करते हैं, Call Alex तीसरे दिन काम करते हैं, और ऐसे कह दिन काम करते हैं, Bob और Call काम करते हैं, Bob और Call, 3 और 2, 5 चेर बनाएंगे, तीसरे दिन काम करते हैं, that is Call और Alex काम करते हैं, Call, 2 चेर, Alex, 6 चेर, मतलब चेर बनगी 8, तो इस तरह से सर, अब यहीं चीज़ repeat होती रहेगी, क्योंकि तीन दिन की कहानी ऐसे repeat format पे चलती रहेगी, त पर्शन यह कहारा है, कि बताओ, Alex ने, जब यह काम खतम हुआ, तो Alex ने इस प्रोजेक्ट पे कितने दिन काम किया, जब यह काम खतम हुआ, तो Alex ने कितने दिन काम किया, सबसे पहले देखते हैं, काम खतम होने में दिन कितने लगेंगे, ठीक है, यह जो 3-3 दिन की cycle है, इस के नियर पहुँच जो तो सर्फ 15 डेज में कितनी चेयर बन गई सर्फ 15 डेज में 110 चेयर बन गई अब 16 डे काम करने कौन आएगा सर्फ 16 डे काम करने आएंगे Alex और Bob काम करने आएंगे और वो इसके अंदर 9 chair और बनाएंगे 110 में 9 chair 119 chair बन गी उसके बाद सर्फ 17th day की बारी आएगी इस दिन Bob और Call आएंगे और Bob और Call एक दिन में 5 chair बना सकते हैं chair बनाना रह गया एक सिर्फ 1 chair बनाना बाकी है और 17th day पे 5 chair बनाते हैं मतलब 17th day पे काम आपका done हो जाएगा मतलब 17th day पे काम खतम हो जाएगा हाला कि मैं पूरी calculation नहीं कर रहा मैं complete ये नहीं find out करूँगा कि बही कितने दिन exact कितने दिन मैं ये नहीं निकालूँगा क्यों सर इसलिए क्योंकि मुझे बस ये बताना है कि इस process में LX कितने दिन आया है अब LX तो 17th day आया ही नहीं है तो 17th day कितना use हुआ मत निकालो क्योंकि 17th day LX आया नहीं तो फिर 17th day कितना use हुआ पूरा 17th day तो लगा नहीं क्योंकि एक ही चेयर बनाना बाकी है और ये 5 चेयर बना सकते हैं तो पूरा नहीं लगा और ना आप इसको निकालो आप बस ये देखो इस process में LX कितने दिन आया है अब एक बात देखो ये जो 3 दिन का process है ये जो 3 दिन की cycle चल रही है 3 दिन की cycle कि सर 3 दिन में कि सर 3 दिन में चेयर बनी 22 और फिर आपने इसको 5 से multiply कर दिया मतलब 3-3 दिन की आपने 5 cycle उठाई इस 3 दिन की cycle में LX कितने दिन काम करता है ये जो 3 दिन की cycle है इसमें आपका LX कितने दिन काम करता है सर LX काम करता है हमारा that is 2 दिन इस 3 दिन की cycle में LX तो 2 दिन काम करता है अब आपने 3-3 दिन की 5 cycle उठा ली तो 5 multiply करूँ तो कितने 10 दिन यानि ये जो 15 दिन लगे हैं इन 15 दिन में 10 दिन LX के हैं राइटे जी बार 10 दिन किसके हैं LX के हैं फिर LX ये 16th day भी आया यानि एक दिन और तो LX टोटल 11 दिन काम पर आया है 11 days आया समझ में 3 दिन में 22 चेर बनी अब ये 3-3 दिन की cycle मैंने 5 बार ली तो 3 दिन की 1 cycle में LX 2 दिन आता है तो 3 दिन की जो मैं 5 cycle ले रहा हूँ उसमें LX 10 दिन आएगा अब जो 16th day है उस दिन LX आता है मतब एक दिन और 11 दिन हो गए पर 17th day LX नहीं आता तो LX के total 11 days लगे मतब LX ने इस project पर 11 दिन काम किया उमीद है कि ये बास समझ आई सभी बच्चों को ये सो नो तो एक अच्छा question है मतब alternate days पर काफी देते हैं तो ये थे आर आपके cat 22 के questions अब मैं आपको इक बार बता देता हूँ मैंने start किया मैंने start किया था from 1990 ठीक है 1990 से हमने कहानी को start किया और यहां से question number 1 1990 का question आया फिर ऐसे करते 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 हमने 19 question किये हम लोगों ने ये 19 question किये थे फिर उसके बाद मैंने cat 27 के question 17 से मैंने question start करा दिये थे आप लोगों को actually फिर मैंने यहां से cat 17 से question start करा दिये थे मतलब 2004 के बाद cat 2004 के बाद मैं आपको सीधा cat 2017 के आगे के question मैंने करा है मतलब हमारे basically cat 1990 से 2004 तक के question हमने किये जो कि total 19 question थे फिर 2017 से लेकर के cat 2022 तक के question हमने किये जो मेरे ख्याल से कितने थे question थे around 25 के around question थे around 25 या 26 question 27 से लेकर के cat 207 से लेकर 2017 से 2022 तक में total 25 प्लस question थे अब यह जो बीच का gap बचा हुआ है that is 2005 से 2016 पहली बात यहां पर क्योंकि जो हमारी arithmetic उसका weightage काफी drop हुआ था और इस बीच में number system बहुत जादा आता था तो इसलिए arithmetic के question आपको देखने को बहुत ही कम मिलते थे तो उनमें से कुछ एक बार आपसे कुछ एक time तीन-चार बार या चार साल में आपको कोई भी तीन-चार पर्टिकुलर यार में आपसे time and work के question पूछे गए थे जैसे कि ये वाला question तो अगर मैं बात करूँ तो एक ये question एक दो तीन, बस तीन question है मतलब अगर मैं देखूं तो 2005 से 2016 तक में बस तीन बार आया time and work का question क्योंकि इस time period के दौरान arithmetic बहुत कम आता था ठीक है number system वगेरा बहुत जादा आता था बहुत ना के बड़ जैसे अभी number system बहुत rare आता है तो इसी आप से पहले arithmetic बहुत rare आता था तो number of question काफी कम है इस time period के बीच में हम लोग देखते है question number तीन question बचे है basically हमारे 1990 से 2022 तक में total तीन question बचे हुए तो वो तीन question एक बार समब कर लेते हैं ठीक है चाल और इससे आपको ये भी बता लग रहा है जो हम लोग आप कहते हैं कि arithmetic पे focus करो आप खुद इस चीज को analyze करो आपको इस चीज को देखो कि 1990 से ले करके 2004 तक में total 19 question थे 19 से 20 question उन्होंने time and work के पूछे 19 to 20 19 से 20 question उन्होंने रखे और 2017 से ले करके 2022 तक में यानि पिछले 6 साल के अंदर वो लगबख 25 से 26 question जो है time and work के पूछ चुके अब ये जो बीच का time period थे time and work बहुत कम था ठीक है चाल अब आजो इस question को एक बार आप लोग try करो हाला कि मुझे लगता है ये जो question है ये mensuration का question होना चाहिए time and work का नहीं होना चाहिए लेकिन क्योंकि इसमें थोड़ा सा pipe वगेरा के उपर बात हो रही है लेकिन थोड़ा आप देखोगे तो time and work और mensuration का mixture है ये question ये question आप कहा सकते हो time and work और mensuration का एक mixture है क्योंकि आपर देखो बात दोनों तरह से होगे एक inlet pipe और एक outlet pipe हाना तो थोड़ा सा time and work और mensuration का एक तरीके का mixture है ठीक है चल एक बार try करो खेर आप लोग आता है answer बहुत अच्छी बात है नहीं तो मैं कराता हूँ और ये question actually आपका I guess 2005 का है पर मैं check कर लूँ cross check कर लूँ बस नहीं ये 2012 का है ये cat 2012 का है और ये memory based question है क्योंकि इस बीच में 2012 में cat अपना जो question paper है वो release नहीं करता था सिर्फ answer जो भी है मतब सीधा result and all तो question paper release नहीं किये जाते थे cat के तो इसलिए question memory based है आप लोगों को पता है न कई teachers होते हैं exam देने जाते हैं बगेरा बगेरा तो वहाँ से फिर वो data बगेरा याद कर लेते हैं ताकि बच्चों की help हो पाए एक content बच्चों को मिल पाए तो यह memory based question है हाला कि मतब almost ऐसा सही question cat 2012 में पूछा गया था आप लोग फिलाल answer बताओ क्या होना चाहिए ओके सो सुहान का कहना है B यानिके 1.25 निलक्ष का कहना है C और बागे बच्चों के साब से कशिश का कहना है 1.5 चल लगाए थोड़ा दिमाग लगाते हैं समझने की कोशिश करते हैं देखो ध्यान से सुनेंगे बात को यहाँ पे कहना चाहरा है कि आपके पास the radius of cross section of pipe P1 and P2 is 7 and 14 यानि आपके पास एक pipe है इसका radius कितना है 7 है और एक थोड़ा बड़ा pipe है इसका जो radius है वो कितना 14 है थोड़ा जादा मोटा pipe है water का जो flow है यानि यहाँ से जो पानी flow कर रहा है 10 meter per second की speed से ठीक है और यह वाला जो pipe है यह अकेला पूरे tank को fill कर सकता है 2 घंटे में यह पूरा tank fill करने में कितना time लेता है 2 घंटा तो यह तो पहले pipe की information मिलगी कि उसकी radius 7 है उसमें पानी की speed 10 meter per second है और वो tank को 2 घंटे में बर सकता है क्या यहाँ से मैं tank की capacity नहीं निकाल सकता मानते हैं नहीं सबी बच्चे कि सर यहाँ से tank की capacity आ जाएगी कैसे देखो एक बात बताओ अगर मैं यहाँ पे बोलू इस pipe का जो cross section है वो 7 है मतलब इस area की मैं बात करूँ तो यहाँ से कितना पानी बहार आता है अगर मैं cross section area की बात करूँ तो वहाँ से कितना पानी बहार आएगा क्योंकि यह circular है न? तो pi r square तो शर pi pi r square मतलब pi 7 का square as a cross section as a cross section की मैं बात कर रहा हूँ लेकिन पानी की speed है 10 meter per second यानि एक second में इस pipe से 10 meter length का पानी बहार आ जाता है दुबारा सुनो मैं क्या क्या रहो pipe का cross section जो है वो circular है तो cross sectional area pi r square यानि pi 7 का square और क्योंकि speed है 10 meter per second तो मतलब एक second में 10 meter length का पानी बहार आ जाता है तो एक second में कितना पानी बहार आता है multiply 10 कर दो क्या ये बात clear है ये जो pi 7 का square into 10 है ये क्या बता रहा है कि एक second में कितना पानी बहार आता है एक बार chat के थुरू बता दो ये बात valid है सभी बच्चों के साब से कि एक second में पहले pipe से कितना पानी बहार आएगा P1 pipe से that is pi 7 के square into 10 लेकिन ये एक second की बात कर रहा है question कहा रहा है कि ये दो घंटे में tank को भर देगा दो घंटे में कितने second होते है सर दो घंटे में second होते है क्योंकि दो घंटे अगर मैं बात करूँ तो दो घंटे का मतलब कितने second होते है 2 into 60 into 60 बात क्लियर है सभी को तो यहाँ पर ये तो था भई कि एक second में पानी कितना आएगा एक second में कितना पानी आएगा लेकिन अगर आप इसके अंदर multiply कर दो that is 2 into 60 into 60 तो ये क्या निकल के आया सर ये है tank की capacity कि भई tank कितने liter का है पूरा solve नहीं करेंगे बस यहाँ पर छोड़ देते हैं पूरा solve नहीं करेंगे छोड़ दो यहाँ पर आगी क्या कहता है कहता है जब P1 pipe को आप as a inlet use करते हो यानि जो P1 pipe है वो tank में पानी डालने का काम कर रहा है और P2 pipe से पानी बाहर निकल रहा है और P1 से पानी अंदर आ रहा है और P2 से बाहर निकल रहा है ध्यान से सुनते हो चलना अब देवो बात को समझेगे यहाँ पे कहता है तो आपका जो tank है अब यह tank भरता है 4 घंटे में अब यह tank कितने घंटे में भरता है 4 घंटे में अच्छा अगर मैं efficiency की बात करूँ efficiency मतलब होता है एक second का काम हाना क्योंकि यह question per second के साब से चल रहा है कि एक second की efficiency कितनी है एक second की तो अगर आप बात करो एक second में पहला pipe कितना पानी डालता था एक second में तो अगर मैं efficiency की बात करूँ P1 pipe की efficiency की बात करूँ तो P1 pipe की efficiency क्या है क्योंकि मैं efficiency देख रहा हूँ per second per second किसकी कितनी efficiency है तो पहला pipe एक second में कितना पानी डालेगा that is sir pi 7 का square into 10 यह है पहले pipe की efficiency P2 pipe की efficiency क्या है तो आप कोगे सब P2 pipe की मुझे area of cross section बता है क्योंकि radius 14 है तो area of cross section क्या होगा that is pi 14 का square पर सर उसकी speed नहीं पता मुझे मालनो जो इसकी speed है जैसे इसकी speed 10 meter per second थी इसकी speed है x meter per second तो आप इसमें multiply x कर दोगे यह सुनो मालते हैं सभी बच्चे एक बार मैं दुबारा लिखता हूँ ठंसे ध्यान से सुनना मेरी बात को अगर मैं यहाँ पे बोलूँ efficiency efficiency वो भी मैं per second की देख रहा हूँ per second कि एक second में कौन कितना पानी डालेगा तो P1 pipe का जो cross section है वो कितना है 7 है और P2 pipe की radius 14 है तो P1 pipe के cross section मतलब उसका area कितना है front area that is pi 7 का square और उसकी speed के 10 meter per second मतलब वो एक second में 10 meter length का पानी बाहर फेक्ट है तो वो एक second में कितना पानी बाहर फेक्ट है multiply 10 कर दो अब यहाँ पर जो P2 pipe है उसकी 1 second की efficiency कितनी है सर उसका area of cross section circular है radius 14 है तो उसका जो front area है P2 pipe का यह front area कितना है that is sir pi 14 का square पर सर इसकी speed क्या है इसकी speed क्या है तो सर इसकी जो speed है P2 pipe की जो speed है वो कितनी आपकी that is आपको इस यानि पर देगो rate of flow बताना ना इसकी speed बतानी है तो मालो जो इसकी speed है आपने x माल ली कि x meter per second माल ली आपने तो यहाँ पर multiply क्या आ जाएगा sir x आ जाएगा क्या यह बात मानते हैं सभी बच्चे yes or no ठीक है ड़ने बात ओके अब यहाँ से अगर मैं देखू ठीक है अब यहाँ पर जब आपने यह efficiency निका लिए अब यहाँ से अगर मैं इसकी efficiency देखू तो efficiency का काम करते हैं comparison निकाल लेते सीधा efficiency को ratio में निकाल लेते हैं sir pi से pi कट जाएगा और simple करते है question pi से pi कट गया यह 7 का square है यह 14 का square है भाई 7 का square और 14 का square को आप ऐसे लिख सकते हो 7 square into 2 square यह cancel out होगा तो sir 1 से 4 और 7 में x भी है ध्यान देना यह 7 square 14 square को काटेगा तो 1 4 आ गया लेकिन यहाँ पर 10 भी है तो 1 multiplied 10 और यह 4 x जिसे आप 2 से काट दो तो यह 2 पे जाएगा और यह 5 पे जाएगा तो in short अगर आप इसको cancel out करोगे तो इनकी efficiency का ratio क्या निकल के आएगा इनकी efficiency का ratio निकल के आजाएगा that is यह इसको 4 पे काटेगा और फिर 2 से काटू ते 5 पे जाएगा और यह 2 x पे जाएगा तो यह इनकी efficiency का ratio है that is 5 ratio 2 x क्या यह बात clear है यानि pipe 1 के efficiency अगर कितनी है that is 5 तो pipe 2 के efficiency कितनी है 2x है ठीक अब उसके बात कहता है अब मैंने क्या बोला जब भी आपको efficiency मिलेगी तो पक्की बात है किसी ना किसी का time बताएगा तो कहता है जो पहला pipe है जो P1 pipe है वो tank को 2 घंटे में भर सकता है तो tank की capacity कितनी होगी कि sir अगर ये इसको 2 घंटे में भर सकता ह तो tank की capacity है 2x5 क्योंकि इसकी efficiency 5 है ये 1 second में 5 unit पानी factor है तो tank है आपका 10 liter का कितने liter का है 10 liter का ठीक अब question कह रहा है कि जब P1 और P2 मिल के काम करते हैं जब P1 और P2 मिल के काम करते हैं तो ये tank को 4 घंटे में भरते हैं यानि P1 P2 की efficiency कितनी है क्योंकि P1 P2 मिल करके इस 10 liter के tank को कितने घंटे में भर रहे हैं 4 घंटे में मतब इनकी combine efficiency कितनी आ रही है सर इनकी combine efficiency 10 liter के tank को 4 घंटे में भरा तो combine efficiency आ रही है 2.5 अब सर P1 की efficiency 5 है P2 की efficiency 2x है और ये आ रहा है 2.5 राइट है तो यहां से क्या आएगा इसको इधर minus करोगे तो 2x कितना आ जाएगा minus का 2.5 आ ज क्योंकि P2 आपका outlet है जो P2 है वो outlet pipe है P2 outlet है तो that's why negative आ रहे है जो negative आ रहे है ये सिर्फ इसलिए आ रहे है क्योंकि जो आपका P2 pipe है वो outlet है मतलब पानी बाहर निकालता है तो negative का आप ignore करो भी फिलाल क्योंकि negative सिर्फ ये बता रहे है कि पानी बाहर निकलेगा तो x की value कित पता लगी और efficiency पता लगी फिर बात खतम आया ये method समझ में सभी को एक तो normal calculation जो भी मैं starting में बता रहा था tank की capacity हो पाई वाई लेकर के पूरी बड़ी-बड़ी calculation करो या थोड़ा समझदारी से deal करते हैं राइट निस्ठा, प्रित्वी, निलक्ष समझ आया सभी बच्चों को अच्छे से दुबारा बताना है या ठीक है सर आगया समझ में राइट चलो, बढ़िया बस यहाँ पर हम लोगों ने समझदारी क्या करी इस question को deal करते हैं समझदारी अपन ने यह करी कि यहाँ पर efficiency हमने निकाल दी तो यह पाई वाई जो है न यह ड्रमेटिक से number यह सब कट गए ठीक है यह जो अजीव-जीव से number है कट गए ठीक है बढ़िया, clear, चाल, next पर आते है एक बार मैं shot में sum up कर देता हूँ ठीक है एक बार मैं shot में sum up कर देता हूँ बस यहाँ पर बस आपको यह एक छोटी सी बात ना आपको बस एक छोटी सी बात यह ध्यान लखनी है और मुझे genuinely बताने बात पक्का सभी बच्चों को clear हुई है ना कि अगर sir एक pipe है क्योंकि important point है कि sir अगर एक pipe है और इस pipe का जो cross sectional है वो circle है obviously और इसकी radius मैंने बोली 7 और मैं section area है pi r square यानि pi 7 का square और क्यूंकि एक second में 10 meter length का पानी बहार आता है तो sir कितना पानी बहार आएगा pi 7 का square into 10 पक्का यह बात clear है ना सभी को ड़ले पक्का यह clear है सभी को यह point clear है तो बढ़ी है क्योंकि अगर आपको यह point clear है फिर तो बात खतम क्योंकि अगर हम बात करें P1 की और बात करें P2 की तो efficiency अगर यह thought clear है ना आपको फिर question में खतम कुछ खास नहीं है इसकी radius 7 तो वहीं चीज़ है सर पाई 7 का square और speed कितनी है 10 एक सेकंड क्योंकि efficiency हम लोग पर सेकंड देख रहे है तो सर यह एक सेकंड में इतना पानी फैकेगा यह कितना पानी फैकेगा पाई 14 का square सर इसका जो rate of flow है वो तो मुझे निकालना है जिसको x ले लिया तो सर into x हो गया सर अगर मैं cancel out कर दूँ तो यहाँ पे सर पाई से पाई कटेगा 7 का square 14 के square को 4 पे काट देगा सर यह 2 पे गया यह 5 पे गया तो efficiency आगी 5 ratio 2x आ गई simple अब question कहा रहा है कि जो आपका यह पहला वाला pipe है जिसकी speed 10 meter per second है वो tank को 2 गंटे में भर सकता है तो इसका मतलब tank की capacity कितनी है भई पहला pipe एक second में कितना पानी फैक्त है बाहर या फिर उसकी efficiency ले ली न मैंने तो एक second भी छोड़ो ना क्योंकि है तो ratio यह बात भी समझना क्योंकि है तो यह ratio अब अगर यह ratio है तो आलगी आप बोलोगे सर यह per second था लेकिन hours के वक्त आपने सीधा 5 into 2 लिख दिया क्यों लिख दिया क्योंकि यह ratio है ratio को आप चाहे per second रीड करो चाहे आप परार रीड करो उससे फरक नहीं पड़ता क्योंकि यह ratio में अभी मैंने proper second में लिया अभी मैंने proper इसको second में लिया लेकिन फिर मैंने निकाला ratio तो जब किसी चीज़ का आप ratio निकालते हो ना जैसे मालो एक जगा मैंने लिखा है 5 second और 2 second का मतलब कितना minute होता है 2 by 60 लेकिन जब आप ratio निकालोगे तो 60 से 60 कटके वापस 5,2 ही आना है बात आरी है समझ में तो चाहे आप 5 second 2 second का ratio करो या 5 second 2 second को minute में convert करके फिर ratio निकालो ratio तो 5,2 ही आएगा तो इसी रिए इस बात का ध्यान रखना है ठीक तो सर इसे आप 2 घंटे की efficiency भी ले सकते हो कि सर ये एक घंटे में 5 यूनिट पानी डालता है तो 2 घंटे में कितना डालेगा 5 into 2 यानि 10 लीटर का tank है सर question कहा रहा है P1 P2 मिलके इसको 4 घंटे में भरते हैं तो P1 और P2 की combine efficiency कितनी है that is sir 10 by 10 by 4 यानि कि 2.5 है अब P1 की efficiency कितनी है 5 P2 की efficiency है 2x दोनों को add करा आया 2.5 इसको minus किया 2x की value minus 2.5 बच्चे ने का सर minus क्यों आ गया क्योंकि भाई ये outlet pipe था इसलिए negative आया है तो negative को ज्यादा भाव मत देना outlet है that's why negative आया तो x की value कि आ जाएगी 2.5 divided by 2 यानि कि 1.25 डन है इतना असान था एक question done next पे आते हैं इसको try करना एक बार ये अच्छा question एक और आपका ये अपका 2013 का question एक गाना सुना तीजे मतलब उसके टीगरी का टीचर बंजाओ हाँ कि देखो बच्चों का देड़ तक पढ़ाया नहीं से बच्चों का दिमाग थख जाता है इसलिए मैं बीच में एंटर्टेनमेंट करता रहता हूं तो इसलिए मैं बीच में बिल्कुली गाने शुरू कर देता हूं नाचना शुरू कर देता हूं वह सब नहीं हो भाईगा मेर से ठीक है बंदर में लगता है ठीक है बच्चों के एक समझता हम इस बात को कि हां तेड़ दो गंटा कॉंटिन्यू बच्चे को पढ़ाना थोड़ा मुश्किल होता है बीच में अजीब हो जाएगा ठीक है और अगर मैंने काना सुना दिया तो अच्छा है फिर यूट्यूब ने डिस्लाइक हटा रखा है ठीक है यूट्यूब ने डिस्लाइक हटा रखा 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 र सिया राम शर्मा सही है हाले कि मैं समझ में आता है इसी बाते कई बार क्यों चलती है दोर दर मार्केट वे क्योंकि एनिवेज या टीचर्स को प्लाटफॉर्म तो अनकेडमी ही दे रहा है ना ठीक है तो अगर किसी कॉंटेंट के लिए आप लोग एक टीचर को थैंक्स बोलते हो तो एक्वली थैंक्स मुझे लगता है उस पर्टीकुलर प्लाटफॉर्म का भी बनता है बनता है ना यह उस प्लैटफॉर्म का भी तो बनता है क्योंकि प्लैटफॉर्म तो वहीं है जो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। ऐसा मतलब मेरे साथ से नहीं होना चाहिए। वन वन का रेशो मनीश एंड। सुहान का कहना है 2 रेशो 1, कशिश का कहना है 2 रेशो 1, मनीश का कहना है D यानि की 1 रेशो 1, बागे शुक्रिया C और A आपके आधे मैसेज के लिए उसके लिए शुक्रिया, चलो, मैं बताओं फिर, देखो, समझते हैं गुशन को, गुशन में अगर इस बात को हम लोग तरीके से समझें, तो एक बात समझना सर, ध्यान से सुनेंगे बात को और ध्यान से समझेंगे बात को, क्वेशन में ये कह रहा है, अनुषका और अनिरुद किसी काम को 20 डेज में कर सकते हैं, अच्छा, ये हो गई अनुषका, अनु लिख देता हूं, अनु लिख देता हूं सिर्फ, और अनिरुद को अनी लिख देता हूं, अनुषका और अनिरुद किसी काम को 20 दिन में कर सकते हैं, इसमें मैं कहा सकता हूँ कि अनुष्का ने कितने दिन काम किया है? सर, x दिन काम किया. ये जो question की पहली statement बोली गई है. उसके according, अनुष्का ने x days काम किया? अनिरुद ने कितने दिन काम किया? सर, दोनों एक साथ काम स्टार्ट करते हैं. अनुष्का चली गई और अनिरुद ने और x प्लस 2 बाई डेस तक काम किया. तो basically अनिरुद ने कितने दिन काम किया? x और फिर x प्लस 2, यानि कि सर, 3x बाई 2. मालते हैं सभी बच्चे, यह सुनू? जिसको मैं in fact एक काम करता हूँ, 3x बाई 2 को और simple भाशा में बोलू, तो 1.5x लिख देता हूँ, ताकि समझने में असानी हो. क्योंकि इसको solve करके 3x बाई 2 आएगा, जिसका मतलब होता है 1.5x. तो in short मैं कह सकता हूँ, कि जब दोनों ने ये पहले process में मिलके काम किया था, तो अनुष्का अगर काम को x दिन में करती है, तो अनिरूत को कितना डाइम लगता है? That is 1.5x लगता है. Second में अगर मैं बात करूँ, तो कहता है कि अगर अनुष्का 3x by 4 days के बाद जाती, कितने दिन के बाद 3x by 4 days, जो कि बेसिकली हो जाता है 0.75x होता है, मतलब अनुष्का अगर 0.75x काम करती, अब देखो, काम तो दोनों ने एक साथ स्टार्ट किया, तो काम दोनों ने एक साथ स्टार्ट किया, बाद 0.75x days के बाद अनुष्का चली गई, मतलब अनी 0.75x तक तो आये ही आया, क्योंकि दोनों ने एक साथ स्टार्ट किया, और फिर अनिरुद को काम खतम करने में x दिन और लगते हैं, तो 0.75 में x add कर दो, तो बन गया 1.75x बन गया, क्या ये बात क्लीर है सभी बच्चों को, तो in short एक बात मैं यहाँ पर एक conclusion इसको समझने के बाद, मैं conclusion ये निकाल सकता हूँ क्या, कि अगर अनुष्का, अगर अनुष्का इस project पे कितने दिन कम काम करे, that is minus 0.25x, इतने दिन कम काम करे, तो अनुष्का के 0.25x डेस के बराबर ही है, राइट, बराबर ही है, तो 1-1, efficiency 1-1 होगी, बहिए अनुष्का 0.25 डेस में, मतलब अनुष्का, देखो, पहले case में अनुष्का इस दिन, अनुष्का इस दिन अनुष्का आया 1.5x काम खतम, फिर अनुष्का हो गई 0.75x, अनिरूद हो गया 1.75x, यानि अगर अनुष्का 0.75 डेस कम आये, तो अनुष्का 0.25x दिन जादा लगते हैं, तो मतलब अनुष्का के 0.25x डेस का काम, मतलब अनुष्का अगर एक दिन में, मालों अनुष्का के एफिशेंसी capital A है, अनिरूद के एफिशेंसी small a है, तो अनुष्का 0.25x डेस में कितना काम करते होगी, 0.25 into में A, और इसका ये जो काम है, इसको अनिरूद को करने में कितना डाइम लग गया, that is 0.25 into small a, equal रखो, कट जाएगा, 0.25x, 0.25x कट जाएगा, और A upon A क्या निकल क्या आएगा, that is 1 by 1, यानि 1 by 1 क्या ratio आएगा, दने बात क्लियर है सभी को, क्या ये point clear है, बिल्कुल मनीश, अभी उस पर भी आऊँगा, जो आपने बोला, इसको एक और तरीके से समझते हैं, कि सर, क्योंकि ये जो भी मैंने लिखा आपके सामने, ये चीज़े बच्चा फटावट से calculate कर लेते हैं, अब दूसरे थौट पे आते हैं, मालनों सर, अगर efficiency की बात करें, efficiency की बात करें, अनुष्का एक दिन में, जो अनुष्का है, जिसे मैंने अनुष्का पूरा ही लिख देता हूँ, अनुष्का, अनुष्का की efficiency capital A है, और जो अनिरूद है, अनिरूद की efficiency small a है, तो अब सर, काम कैसे हुआ है, देखो, दोनों ने एक साथ काम स्टार्ट किया, एक्स दिन के बाद अनुष्का ने आना बंद कर दिया, मतलब पहले, अनुष्का की efficiency A, अनिरूद की small a, मतलब A, capital A, plus small a के efficiency से, एक्स दिन तक काम हुआ है, फिर उसके बाद बचा हुआ काम, अनिरूद ने, एक्स बाइट टू डेज में किया, अनिरूद एक दिन में A चेयर बनाता है, X बाइट टू डेज में कितनी चेयर बनाएगा, X बाइट टू A बनाएगा, तो ये चीज़ कहीं न कहीं, total work बता रही है, अनुष्का और अनिरूद के X दिन का काम, plus में, अनिरूद के X बाइट टू डेज का काम, that is total work, फिर मैंने बोला कि, अगर अनुष्का 3X बाइट टेज के बाद जाती, यानि कि, अनुष्का और अनिरूद, 3X बाइट टेज तक काम करते, plus, उसके बाद, जब अनुष्का चली जाती, तो अनिरूद को X दिन और काम करना पड़ता है, यानि कि X A, तो यह भी क्या है, सर, total work, तो यहां से भी आप answer निकाल सकते हो, वहीं सेम answer, यह कितना हो जाएगा, यह AX हो गया, हाना, यह AX हो गया, यह small AX और plus में AX by 2, दोनों को add कर लेना, तो 3X by 2A आजाएगा, यहां से कितना हैगा आपका, सर, यहां से आजाएगा, 3X by 4, capital A आजाएगा, एक तो यह यह X common निकाल के काटी दोना, X common निकाल के काटी देते हैं, हर टर्म के अंदर तो X पड़ा ही है, अगर आप देखो, हर एक टर्म के अंदर X है, यहां पर भी X है, यहां पर भी X है, यहां पर भी X है, पहले तो इस X को काटो, यह irritating लग रहा है बहुत जादा, X को हटा तो, तो यह होगी capital A, और यह A, और यह half A, मतलब 3 by 2A, यहां से, सर, यह 3 by 4A, ठीक है, अनुष्का कितना अगे, that is sir, 3 by 4 capital A, अच्छा, अनिरूद कितना है यहां पर, 3 by 4 small A, और यहां पर A, तो यह कितना होगी, अनिरूद कितना होगी अपना, that is 7 A by 4 हो गया, खेद इसको minus करो, A में से 3 by 4 A minus करोगे, 1 by 4 A आ जाएगा, यहां अगर आप 7 by 4 A में से, 3 by 2 A minus करोगे, तो 3 by 2 को, हाला कि आप 6 by 4 लिखो, तो small A by 2 यह आएगा, तो यह कितना, small A by 4 आएगा, तो small A by 4 हो जाएगा, फिर आपका 4 से 4 कट जाएगा, और capital यह आपको आपने, small A के आएगा, 1 by 1, यानि 1 ratio 1, उसके इतने दिन का काम, वो इतने दिन में करता, उस thought पे भी आप जा सकते हो, आते हैं, last question पे, time and work के, जो हमने 1990 से ले करके, 2022 तक के question discuss करने है, उसमें यह last question है, ठीक है, 2016 का question है, एवार इसको बताओ, ठीक है, बाकी यार, जो मैं आपको starting में बता रहा था, उसमें बस यह था, क्योंकि आप ताकि extra ना लिखो, ठीक है, तो बस यह देखना था, अनुष्क दो process है, पहले process में अनुष्का x दिन काम करती है, अगले बारे में कितना, 3 by 4 x मतब 0.75 x, यानि अनुष्का के मैंने 0.25 x days कम कर दिये, अनुष्का के अगर आप 0.25 x days कम कर देते हो, अनुष्का के, तो अनुष्का के 0.25 x days बढ़ जाते है, तो क्योंकि सीधा सीधा 1-1 आ जाता है, तो इसलिए मैं कहा रहा था, वो आप डारेक्ट भी कर सकते हैं, बाद में 3 x 4 x मतब 0.75 x, तो पहले x, बाद में 0.75 x, मतब अनुष्का के मैंने 0.25 x दिन कम कर दिये, तो अनुष्का के आप 0.25 x दे अगर अनुष्का के आप 0.25 x कम कर दो, तो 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 मैंने गहा था, इक्वल एफिशेंसी हो जाएगी, ठीक है? ओके, कोई नहीं सब्ला इडिया, इन दौर पे फोकस करो फिर, पीडियाफ, सिम्रन मैं इन सभी चैप्टर की, जो जो चैप्टर मैंने करा दिये, आज तो I guess मैंने simple और compound भी खतम करा दिया, ठीक है? log exponent हो गया, और कौन सा हो गया हमारा? log exponent हमने कर लिया, फिर उसके बाद percentage हो चुका है, 1990 से 2022 तक की अगर मैं बात करूँ, log exponent, percentage, ratio अपने डन कर लिया, आज time and work हतम हो गया, और कौन सा? SICI, simple interest, compound interest, कितने chapter हो गये फिर मारे? और भी कोई chapter मुझे लग रहा हो है, इससे अलग भी कोई हो है क्या? I think यही हो है, log exponent, percentage, ratio, time and work तुमें ने एप इसी पे कराई YouTube पे, हाँ, यह 5 chapter हो है, अगर मैं कोई मिस कर रहा हो तो बताना, इनकी सबकी PDF ना, मैं 2nd June के आसपास आपको पक्का शेयर कर दूगा, ठीक है? Tita form में कुशन है यह, मनीश Tita form में ही है, मेरे साब से तो बाकि मैं कोई रहा हो श्यक्त हूँ, ठीक है? Tita form में ही है भाई है, अगेन ही memory based question है, 2016 का, ठीक है, cat 2000, काफी, असान वाले ही तो कुशन है, क्या कहते हो, असान ही है न कुशन, वहीं तो elementary वाला कुशन, एक contractor है, agree करता है, कि जी हम 1.500 दिन में काम कर देंगे, अब scene क्या है, उसे 75 आदमी काम पे लगा है, और उनसे 8 घंटे per day काम कराया, 90 days के बाद क्या देखा, 2 by 7 काम हुआ है, पहले ही हाँ तक रुख जाओ, तो यहाँ तक में क्या समझ में आया, कि सर 75 आदमी उने, 8 आस per day के साब से, 90 days के अंदर, 2 by 7 काम किया, ठीक, आगे, अब आप और कितने आदमी लगा दोगे, right, मतब सेकंड सिचुएशन में जो आदमी है, वो बेसिकली 75X है, मतब मैं 75X ना लिखके, simple N लिख देता हूँ फिलाल, अगले केस में जब मैंने आदमी बढ़ाए, तो मालो N आदमी हो गए, अब इनसे यह क्या करता है, 10 hours per day काम करवाता है, और यह चाहता है कि काम जो है ना, काम on time खतम हो जाए, on time मतलब target डेड़ सू दिन का था, 90 days काम हो चुका है, 60 days बचे हैं, तो N आदमी 10 hours per day काम करवे, 60 days के अंदर बचा हुआ काम कर दे, बचा हुआ काम कितना है, भाई 2 by 7 अगर हो चुका है, तो काम कितना बचा, 5 by 7 बचा ना, तो मतलब 5 by 7 काम कर दे, राइट है जिबार, और बीच में equal to 1 अब्वियस है, 75 आदमी ने 8 hours per day के साब से, 90 days में 2 by 7 काम कर दिया, अब मैंने आदमी बढ़ाए, यानि N आदमी कर दिये, और उनसे 10 hours per day काम करवाया, ताकि काम on time खतम हो, on time मतलब 1.500 दिन में, अब 1.500 दिन में 90 दिन तो हो चुके हैं, तो 60 days बचे ना, तो 60 days में काम करना है, और कितना काम करना है, अगर 2 by 7 काम हो चुका है, तो 1 minus 2 by 7, यानि 5 by 7 काम करवाना है, कर दो 100, डन है, समझ आगे, सभी बच्चों को yes or no, बाकि यहाँ 7 से, 7 कैंसल आउट कर लेना, 2 के devil में, ये, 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 कैंसल आउट हो जाएगा, 4 पे, और 5 के devil में, ये कैंसल आउट हो जाएगा, 2 पे, 30 के devil में, ये जाएगा 2 पे, 30 के devil में जाएगा 3 पे, 2 तूज़ा 4, 4 कट जाएगा, 75, 3 जा कितना हो जाएगा आपका, 75 तूज़ा हो जाएगा सरपना, that is, 225 आईगे साना, 225, n की value 225 आगे, तो मतलब आपने कितने extra आदमी काम पे लगाए थे, तो इसका मतलब आपने extra आदमी जो काम पर लगाए, that was, 225 माइनस 75, यानि की 150 आदमी, दने बात, तो एक बार सरप चैट के थुरू बताएं, आप सभी, कि ये question clear है अच्छे से, आभी एक बार चैट के थुरू मुझे share कर दो, कि हाँ सर्थ समझ आ गया, ठीक है, तो ये था सर्थ आपका time and work, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा time and work होता है, खतम, ठीक, तो ये सारे के सारे, around 48 questions हम लोगों ने time and work में discuss किये हैं, कितने, that is 48 questions, done, ओके, बाकी यार, आपका जो, वडोद्रा से अगर कोई बच्चा है, ठीक है, तो वो एक बार अगर मिलना चाहता है, academic और non-academic दोनों चीज़ों के बड़ discussion होगा, तो वहाँ पर मैं उसे मिलूँगा, that is, 4th June को, ठीक है, 4 June को ये meet-up होने वाला है, offline meet-up है, 4 June को, 4 June 2023, सुबह 10 बचे, तो वहाँ पर मिलूँगा आपको, वडोद्रा, ये आपका address है, जहाँ पर आपको आना है, राइट, अगर कोई doubt है, तो ये number है, इस पर आप inquiry डाल सकतो, 8733883, और ये QR code है, इसको scan करके, इसको scan कर लेना, और fill कर देना, तो वडोद्रा में बेसिकली आने का भी plan है, बाकी अगर और किसी city में आने का chance बना, तो ज़रूर, ठीक है, दिल्ली में बाकी, अगर मैं बात करूँ दिल्ली की, तो वहाँ पर जो आपका, CP का center है, दिल्ली में, जो कनाट प्लेस में, अने कैडमी का offline center है, वहाँ पर मैं पढ़ाना शुरू कर रहा हूँ, offline में भी, online तो मैं पढ़ाओंगा, obviously, YouTube पर मैं रहूँगा, अने कैडमी आपको भी पढ़ा रहा हूँ, लेकि साथी साथ, offline में दिल्ली के CP center पर पढ़ा रहा हूँ, एक खास बात और है वहाँ पर, कि जब आप वहाँ पर admission लेंगे, जितना मैं updated हूँ अभी, तो आप जब offline में admission लेंगे, तो आपको online का subscription फ्री मिल जाएगा, मतब जो भी offline का cost है, वो दिया जाएगा, और साथ में आपको online subscription फ्री हो जाएगा, ठीक है, तो उनको subscription लेने के बाद, आप proper batches को join कर सकते, तो flat 20% का आपको off मिल रहा है, up to 6 month तक का extension मिल रहा है, कुल मिला के बाद ये है, कि अगर आप, you know, cat या किसी भी other management entrance को target कर रहे हो, 2023 में, तो आप 6 month का subscription लेना, 3 month आपको free मिल जाएगे, और अगर आप 24 के student हो, cat 24, तो फिर आप 12 महिने का subscription लेना, 6 महिने आपको free मिलेंगे, 24,000 के आसपास, referral code जो आपको use करना है, that is RMAN10, मेरा नम रमल, उसी का short form RMAN10, ये referral code use कर लेना, subscription लेते वक्त, ठीक है, और that's it, subscription के बाद इसको use करना है, ताकि ये offer आपको मिल पाए, अगर मैं बात करूँ, subscription जैसे मैंने बता है, दो तरह के हैं, that is plus और iconic, तो plus के अंदर आपको interactive live classes, unlimited access पूरी है, अपका structured way में course PDF, digital notes, 25,000 question का question बैंग, जो कि सबसे best feature है, और live test and quizzes, unacademy community, ask a doubt, मतरा hand raise करो, icon करके doubt पूछो, और अगर आपके पास iconic subscription लेते हो, तो आपको physical books आपके धर पहुचेंगी, one to one mentorship मिलेगी, gdpi का जो course है, अलग से 18,000 को आपको free मिलता है, discord मतलब आपके mentor के साथ, आपका group बना जाएगा, और एक customized doubt solving, एक आपको feature मिलेगा इसमें, तो यहाँ पर एक मेरा batch है, जो कि 11th में से running में है, आप उसको join कर सकते हो, इसमें मैं 2nd June से new topic स्टार्ट कर रहा हूँ, तो 2nd June से जो मैं new topic स्टार्ट करूँगा, उसको आप पढ़ सकते हो, और पुराने जो 10-12 session है, उन्हें recording से sum up कर सकते हो, Ignite batch इस batch का नाम है, और अगर मैं बात करूँ, fresh batch एक स्टार्ट हो है, 0 to Zenith batch, इसमें भी आप आ सकते हैं, ठीक है, और 54 प्लस बच्चे जिन्होंने अपना I'm Blackie में, जिन्हें admission मिला, आनेकेडमी के students, और 80 प्लस बच्चे जो की other top MBA colleges में पहुचें, और 99 तो हमारे 75 प्लस बच्चे, जो 99 परसेंट टैली स्कोर करके आया थे, आनेकेडमी के notes इन सभी बातों को ध्यान में रख्के बनाये गए हैं, जो आपको आपकी screen पर right now दिख रहे हैं, and telegram group है मेरा आनेकेडमी इंटर स्कोर रमज, जिसमें U capital है, R capital है, इस telegram group को आप join कर सकते हैं, कोई भी doubt है, वहाँ आ करके आप ऊस सकते हैं, ठीक है? बिल्कुल मैं करूँगा, राजीवू, discuss करूँगा मैं उसके बारे में भी, ठीक है? ओके, code यह है, 10 नहीं, 20%, तो code यूज करना ना भूले, RMN10, शुक्रिया, आप सभी बच्चों का, वीडियो बसंद आयो, लाइक कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, बैल अकन भी दबा देना, ठीक है? और, sunlight आपका यह जो doubt है, ठीक है, मेरको एक बार शेर कर दो, कल मैं lock का doubt session रख रहा हूँ, एक बार मैं देख रहूँगा आराम से, ठीक है, तो उस doubt session में मैं इसको pick कर रहूँगा, ठीक है? चाथ, ओके बाई, take care जी, मिलते बागी next class में, हाँ, बिल्कुल, भोपाल भी आने का chance लेगेगा तो ज़रूर जदी, ठीक है, ओके बाई,